Hello friends, ladies craze channel में आप सबको स्वागत है। लास्ट वीडियो में हमने देख लिया है मापी ब्लाउज से फोर टक्स ब्लाउज के लिए कैसे हमें measurement लेना है, स्टेप बाय स्टेप हमने देख लिया है। अभी तक आपने नहीं देखा तो ऊपर मैंने आई कार्ड में लिंक दे दिया है, उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए और वीडियो को देख लीजिए। आज के वीडियो में इस मेजरमेंट्स के हिसाब से लाइनिंग कपड़े और मेन फैब्रिक के ऊपर मार्किंग और कटिंग करेंगे। इस तरह से मैंने नोट किया है फोर टक्स ब्लाउज़ के लिए, सिंपल फोर्टेक्स ब्लाउज़ के लिए मैंने सारे मेजरमेंट्स नोट किया है। चलिए शुरू करते हैं। पहले हम लाइनिंग कपड़े के ऊपर मार्किंग और कटिंग करेंगे। मार्किंग और कटिंग करने से पहले आप एक डिसाइड कीजिए ब्लाउज़ में बटन्स को आप कहाँ पे लगाना है, फ्रंट पार्ट में और बैक पार्ट में। मैं इस ब्लाउज़ में फ्रंट पार्ट में बटन्स बना रही हूँ। चलिए शुरू करते हैं। मेन फैब्रिक के ऊपर मार्किंग और कटिंग करना। हमें इस मेजरमेंट्स के हिसाब से मार्किंग और कटिंग करना है। पहले मैंने लाइनिंग कपड़े को इस तरह डबल फोल्ड किया है। इसके बाद ओपन साइड से हम मार्किंग शुरू करते हैं। हमें चेस्ट और वेस्ट में कौन सी ज़्यादा है उसको लेना है। वेस्ट ज़्यादा है इसमें 12 इंचेस है। ओपन साइड से हम 12 इंच पे मार्क करेंगे और 2 से 3 पॉइंट्स ज़्यादा लेंगे क्योंकि फ्रंट पार्ट में हमें बटन्स के लिए मार्जिन छोड़ना है। इसके लिए मैं 12.3 इंचेस पे ओपन साइड से मार्क किया है। यहाँ पे मैंने मार्क किया है, वहाँ पे ही हम कपड़े को इस तरह डबल फोल्ड करना है। अभी मैं ब्लाउज़ की फ्रंट पार्ट को कट कर रही हूँ। आपको ब्लाउज़ में बैक पार्ट में बटन्स बनाना है तो आप बैक पार्ट में ही मार्जिन छोड़ दीजिए हुक की पट्टी और हाइक की पट्टी के लिए। इस तरह से कपड़े को डबल फोल्ड करने के बाद एक बार चेक कर दीजिए फोल्डिंग्स बराबर है कि नहीं। यहाँ पे भी 12.3 पॉइंट्स है। इसके बाद ब्लाउज़ की लेंथ को मार्क करेंगे। ब्लाउज़ की लेंथ हमें रखना है 15 इंचेस और मार्जिन सिलाई के लिए one and half inches. Front part में ब्लाउज़ की लेंथ को हमें 16.5 इंचेस पे मार्क करना है। मैंने मार्क करके लाइन को ड्रॉ कर दिया है इस तरह। इसके बाद हमें फोल्डेड साइड से मार्किंग शुरू करना है शोल्डर के लिए। इससे पहले हम फोल्डेड साइड से, कपड़े की फोल्डेड साइड से 2 से 3 पॉइंट छोड़ना है, मार्जिन छोड़ना है हुक की पट्टी और हाई की पट्टी के लिए। इसके लिए मैं 2 से 3 पॉइंट छोड़ के मैं एक लाइन ड्रॉ कर रही हूँ। इस लाइन को छोड़ के हमें, इस मार्जिन लाइन को छोड़ के हमें सारे मार्किंग्स करना है।
इसके बाद शोल्डर की मार्किंग करेंगे। इस मेजरमेंट्स के हिसाब से शोल्डर है 11.5 इंचेस। आगे पार्ट में दोनों साइड्स को मिला के 11.5 इंचेस है।
अभी हमें 11.5 इंचेस को आधा करना है। इस तरह टेप से ही आधा करेंगे। कहाँ पे आधा होगी वहाँ पे हमें शोल्डर को मार्क करना है। 11.5 इंच के आधा हुआ पौने छः इंच। हुक की पट्टी और हाई की पट्टी की मार्जिन को छोड़ के हमें शोल्डर की मार्किंग करना है। पौने छः इंच पे मैंने शोल्डर को मार्क कर दिया है। इसके बाद नेक विड्थ को मार्क करेंगे 2.5 इंच पे। आपको ज़्यादा ब्रॉड पसंद है तो 2 से 3 पॉइंट ज़्यादा रख सकते हो नेक विड्थ को। इसके बाद फ्रंट पार्ट में नेक की लेंथ है 6.5 इंचेस, इसको मार्क करेंगे। नेक की मार्किंग से हमें नीचे 6.5 इंच पे मार्क करना है और बॉक्स बनाना है। इसके बाद आर्मोल है 5.5 इंचेस, ये देखिए मैंने 5.5 इंचेस पे आर्मोल को मार्क कर दिया है और इसको भी हम बॉक्स बना लेंगे। बॉक्स बनाने के बाद फ्रंट आर्मोल को 1 इंच पे राउंड शेप दे देंगे। बहुत ही सिंपल स्टेप्स है सिंपल फोर्टेक्सblouse के लिए मार्किंग्स करना। इसके बाद हमें फ्रंट पार्ट की नेक को शेप देना है। मैं नेक की नीचे की साइड को 2 से 3 पॉइंट ज़्यादा रख रही हूँ विड्थ में। इस तरह विड्थ को नीचे की साइड 2 से 3 पॉइंट ज़्यादा रखने से नेक की शेप बहुत ही अच्छी आएगी। ऊपर की विड्थ वैसा ही रहेगा और नीचे की साइड हम विड्थ में टू, टू से 3 पॉइंट ज़्यादा रखेंगे और राउंड शेप बना लेंगे। इसके बाद हमें क्रॉस बेल्ट के लिए मार्किंग करना है। 15 इंचेस लेंथ वाली ब्लाउज़ के लिए शोल्डर से हमें 13 इंच पे मार्क करना है। क्रॉस बेल्ट के लिए ऊपर से हम 13 इंच पे मार्क करेंगे। शोल्डर के नीचे 13 इंच पे मार्क करेंगे और नेक की साइड हमें 1 इंच कम करना पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पे हम 1 इंच कम करेंगे क्रॉस बेल्ट के लिए, 12 इंच पे मार्क करेंगे और आर्मोल की साइड हमें 13 इंच पे ही मार्क करना है। सिर्फ हमें नेक की साइड 12 इंच रखना है, 1 इंच कम करना है। इसके बाद ये देखिए रेडी ब्लाउज में 2.5 इंचेस है बेल्ट की साइज़, यहाँ पे 3.5 इंचेस है। 1 इंच सिलाई मार्जिन के लिए ज़्यादा रखना पड़ेगा। अभी हमें इस तीनों पॉइंट्स को जोड़ना है स्केल की सहायता से। आप मापी ब्लाउज से भी माप करके क्रॉस बेल्ट की मार्किंग कर सकते हो। मापी ब्लाउज से 1 इंच ज़्यादा रखना पड़ेगा सिलाई के लिए। इसके बाद हम चेस्ट की मार्किंग और कमर की मार्किंग करेंगे। चेस्ट है 9 इंचेस और 2 इंच मार्जिन के लिए। इसके बाद कमर है आठ इंच, दो इंच मार्जिन के लिए और दो इंच टक्स के लिए। यहाँ पे हम पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी हमें कट करना है कपड़े को। मैंने फ्रंट पार्ट को मार्क कर लिया है।
अभी हम इसको कट करेंगे। लाइनिंग कपड़े के ऊपर फ्रंट पार्ट के लिए मार्किंग और कटिंग पूरा हो चुका है। इसके बाद हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। ये देखिए मैंने फ्रंट पार्ट को मार्क करके कट कर दिया है।
हमें बेल्ट में
दो इंच कम करना है क्योंकि टक्स की मार्किंग को छोड़ के हमें बेल्ट को कट करना है, नहीं तो आप सिलाई के बाद भी एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर सकते हो। यहाँ पे हमने फ्रंट पार्ट को कट कर दिया है। इसके बिल्कुल अपोजिट साइड हमें बैक पार्ट को कट करना है। यहाँ पे हमें बैक पार्ट को कट करना है। बैक पार्ट में लेंथ हमें रखना है sixteen inches ready, fifteen inches ready करना है। वन इंच ज़्यादा रखेंगे बैक पार्ट में सिलाई मार्जिन के लिए। टोटली हमें बैक पार्ट में ब्लाउज़ की लेंथ रखना है सिक्सटीन इंचेस। सिक्सटीन इंचेस पे हम मार्क करेंगे। यहाँ पे भी हम सिक्सटीन इंच पे मार्क करेंगे और एक लाइन को ड्रॉ करेंगे। इसके बाद हम शोल्डर की मार्किंग करेंगे। कपड़े की फोल्डेड साइड से हम शोल्डर की मार्किंग करना है। यहाँ पे फोल्डेड साइड है और यहाँ पे ओपन साइड है। फोल्डेड साइड ही हम शोल्डर के लिए मार्किंग करेंगे। शोल्डर है पौने छः इंच। ये देखिए पौने छः इंच पे मैं शोल्डर की मार्किंग कर रही हूँ। इसके बाद नेक की विड्थ है टू पॉइंट फाइव इंचेस। इसके बाद बैक पार्ट में नेक की लेंथ है टेन इंचेस।
अभी हमें
बैक पार्ट में नेक के लिए शेप देना है। इससे पहले हम नीचे की साइड फिर नेक की विड्थ को दो से तीन पॉइंट ज़्यादा रखेंगे।
से।
इस तरह रखने से नेक की शेप बहुत ही अच्छी आएगी। अभी हम इसको बॉक्स बना लेंगे और राउंड शेप दे देंगे नेक के लिए। मैं बिगिनर्स के लिए ये वीडियो बना रही हूँ, इसके लिए मैंने सिंपली राउंड शेप दे दिया है। स्टिचिंग में भी आपको आसान हो जाए इसके लिए मैंने सिंपली राउंड शेप दे दिया है नेक में। इसके बाद आर्मोल की लेंथ 5.5 इंचेस है, इसको भी हम बॉक्स बना लेंगे। बैक पार्ट में आर्मोल को वन एंड हाफ इंच पे राउंड शेप दे देंगे। इसके बाद हमें चेस्ट और कमर की मार्किंग करना है। चेस्ट है नाइन इंचेस, यहाँ पे हम चेस्ट की मार्किंग करेंगे दो इंच मार्जिन के लिए, और आठ इंच कमर की साइज़ है दो इंच मार्जिन के लिए और एक इंच टक्स के लिए। बैक पार्ट में वन इंच टक्स के लिए और फ्रंट पार्ट में दो इंच टक्स के लिए मार्जिन छोड़ना है हमें। दोनों मार्जिन लाइंस को जोड़ देंगे इस तरह।
अभी हम इसको कट करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में आप फ्रंट पार्ट की स्टिचिंग देख सकते हो। फ्रंट पार्ट में फोर टक्स को कैसे स्टिच करना है, क्रॉस बेल्ट को कैसे अटैच करना है और हुक की पट्टी और हाई की पट्टी को कैसे लगाना है वो देख सकते हो।
फ्रंट
पार्ट और बैक पार्ट की कटिंग अभी पूरा हो चुका है। इसके बाद हम टक्स की मार्किंग करेंगे। पहले हम फ्रंट पार्ट में टक्स की मार्किंग करेंगे। फोल्डेड साइड से हम मार्जिन लाइन को छोड़ के 4.5 इंच पे मार्क करना है। इसके बाद शोल्डर से नीचे हमें 10.5 इंच पे मार्क करना है। इसके बाद दोनों पॉइंट्स को इस तरह मिला लेंगे और इस पॉइंट से नीचे हमें एक लाइन ड्रॉ करना है। इसके बाद इस लाइन की दोनों साइड हमें एक एक इंच पे मार्क करना है टक्स के लिए। ये देखिए, और दोनों लाइंस को इस तरह जॉइंट करेंगे। इसके बाद इस पॉइंट्स की दोनों साइड हमें वन एंड हाफ इंच पे मार्क करना है। ये देखिए, दोनों साइड हम वन एंड हाफ इंच पे मार्क करेंगे और स्ट्रेट दो इंच पे मार्क करेंगे। इस पॉइंट को हम नेक की साइड जॉइंट करेंगे और इस पॉइंट को आर्मोल की साइड और इस पॉइंट को यहाँ पे जॉइंट करना है। ये पहला टक्स है, ये दूसरा टक्स है, तीसरा टक्स और चौथा टक्स। इस तरह हमें टक्स की मार्किंग करना है फ्रंट पार्ट में। इसके बाद फ्रंट पार्ट को हमें बराबर सेंटर पे ही फोल्ड करना है। इस तरह फोल्ड करके प्रेस करना है, इस तरह प्रेस करना है।
अलग अलग साइज़ की ब्लाउज़ में अलग अलग टक्स की मार्किंग होते हैं। आपको अलग अलग साइज़ के लिए टक्स की मार्किंग कैसे करना है देखना चाहते तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिए, उसके ऊपर मैं एक वीडियो बना लूँगी। इस तरह हमें दोनों साइड टक्स की मार्किंग करना है। फ्रंट पार्ट में हमने टक्स की मार्किंग कर चुके हैं। कहाँ कहाँ हमने टक्स की मार्किंग किया है वहाँ पे हम इस तरह कट्स दे देंगे निशान के लिए। ये देखिए, मैंने चारों टक्स के लिए निशान लगा दिया है कट्स करके। इसके बाद हम फ्रंट पार्ट को ओपन करेंगे कट करके। इसके बाद हम बेल्ट को भी कट करके अलग करेंगे। इस तरह मैंने बेल्ट को कट किया है फ्रंट पार्ट की बेल्ट को। इसके बाद हम बैक पार्ट में टक्स की मार्किंग करेंगे। बैक पार्ट में नीचे से हम चार इंच पे मार्क करना है और फोल्डेड साइड से साढ़े चार इंच पे मार्क करना है टक्स के लिए। दोनों पॉइंट्स को मिला लेंगे।
इस पॉइंट से नीचे हमें एक लाइन ड्रॉ करना है और दोनों साइड हाफ हाफ इंच पे टक्स लेना है। ये देखिए, इस तरह मैंने निशान लगा दिया है टक्स के लिए। इसके बाद हम
स्लीव्स की कटिंग करेंगे। स्लीव्स के लिए हमें कपड़े को फोर लेयर्स में फोल्ड करना है। आपको दोनों स्लीव्स को एक ही साथ कट करना है तो फोर लेयर्स में फोल्ड कीजिए। आप पहले एक स्लीव्स को कट करना है तो डबल फोल्ड कीजिए।
इस तरह हमें बचे हुए कपड़े को फोर लेयर्स में फोल्ड करना है दोनों स्लीव्स को कटिंग करने के लिए। फोल्ड करने के बाद इसकी विड्थ है नाइन इंचेस। इसके बाद आर्मोल की लेंथ लेंगे। बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट ले लीजिए और आर्मोल की लेंथ देखिए सेवन पॉइंट फाइव इंचेस है शोल्डर से साइड तक। इस तरह हमें लेंथ लेना होगा। अभी हमें सेवन पॉइंट फाइव इंच पे one and half inch add करना पड़ेगा मार्जिन के लिए। टोटली नाइन इंच पे हमें कपड़े को फोर फोल्ड करना होगा। मैंने पहले ही कपड़े को फोर फोल्ड किया है। फोर फोल्ड करने के बाद इसकी विड्थ भी है नाइन इंचेस। दोनों स्लीव्स को एक ही साथ कट करने के लिए बराबर है कपड़े। फिर भी मैं आपको कम कपड़े हैं तो दोनों स्लीव्स को हमें कैसे एडजस्ट करना है वो आपको मैं दिखा दूँगी। पहले हमें एक ही स्लीव्स को कट करना होगा, कम कपड़े हैं तो। इस इसके लिए मैं कपड़े को डबल फोल्ड किया है। डबल फोल्ड करने के बाद इस तरह हम ओपन साइड से नाइन इंच पे मार्क करेंगे। इस पॉइंट से हमें कपड़े को डबल फोल्ड करना है इस तरह। मैं एक ही स्लीव्स को कट कर रही हूँ पहले, इसके लिए मैंने कपड़े को डबल फोल्ड किया है। इसके बाद हम स्लीव्स की लेंथ की मार्क करेंगे। स्लीव्स की लेंथ है फोर इंचेस, वन इंच ऐड करेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। टोटली मैंने फाइव इंच पे स्लीव्स की लेंथ को मार्क किया है। इसके बाद फोल्डेड साइड से हम थ्री पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करेंगे इस तरह। इसके बाद नीचे हम टू पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करेंगे स्लीव्स डाउन के लिए। यहाँ पे भी हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे। इसके बाद आर्मोल में फिटिंग की लाइन है सेवन इंचेस और दो इंच मार्जिन के लिए, और नीचे की साइड फिटिंग की लाइन है सिक्स इंचेस और दो इंच मार्जिन के लिए। इसके बाद दोनों मार्जिन लाइन को जोड़ देंगे इस तरह। इसके बाद स्लीव्स डाउन करना है। यहाँ से हम यहाँ तक स्लीव्स डाउन करेंगे फिटिंग लाइन तक और आगे मार्जिन लाइन को सीधा रखेंगे। अभी हम इसको कट करना है।
स्लीव्स के फ्रंट पार्ट को हम सिलाई के वक्त ही कट करेंगे। अभी हमने कट कर दिया तो आपको कंफ्यूज हो जाएगी लेफ़्ट साइड स्लीव और राइट साइड स्लीव, इसलिए आपको मैं स्टिचिंग वक्त ही बता दूंगी।
बचे हुए कपड़े में हमें दूसरी स्लीव्स को कट करना है। कम कपड़े हैं तो इस तरह हमें एडजस्ट करना पड़ेगा। ज़्यादा कपड़े हैं तो आप फोर फोल्ड कर दोनों स्लीव्स को एक ही साथ कट कर सकते हो।
के।
दूसरी स्लीव्स को हम यहाँ पे भी एडजस्ट कर सकते हैं, यहाँ पे भी हम कट कर सकते हैं, नहीं तो इस तरह भी हम कट कर सकते हैं। इस तरह हमें दूसरी स्लीव्स को बचे हुए कपड़े में एडजस्ट करके कट करना होगा, कम कपड़े हैं तो। ये देखिए मैं यहाँ पे दूसरी स्लीव्स के लिए कट कर रही हूँ।
दूसरी स्लीव्स को भी मैंने कट कर दिया है। लाइनिंग कपड़े के ऊपर फ्रंट पार्ट, बैक पार्ट और स्लीव्स की कटिंग अभी पूरा हो चुका है। इसके बाद हम मेन फैब्रिक के ऊपर कट करेंगे। ये है स्लीव्स और ये है बैक पार्ट और ये है फ्रंट पार्ट और फ्रंट पार्ट में बेल्ट। इसके बाद हम मेन फैब्रिक के ऊपर कट करेंगे। मेन फैब्रिक को हमें डबल फोल्ड करना होगा।
मेन फैब्रिक की डिज़ाइन को देख के आप कट कर दीजिए। इस तरह का डिज़ाइन है। अभी हम इसको डबल फोल्ड करेंगे। इस तरह 12.3 इंचेस पे मैंने कपड़े को डबल फोल्ड किया है। इसके बाद यहाँ पे मैं नीचे की साइड में बैक पार्ट को एडजस्ट करूँगी, इस तरह जोड़ दूँगी। इसके बाद अपोजिट साइड हम फ्रंट पार्ट को जोड़ देंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे फ्रंट पार्ट को रख दिया है। इसके बाद क्रॉस बेल्ट को हम यहाँ पे एडजस्ट करेंगे। ये देखिए यहाँ पे हम एडजस्ट करेंगे। आप फ्रंट पार्ट के नीचे भी क्रॉस बेल्ट को कट कर सकते हो, फिर भी मैं यहाँ पे ही क्रॉस बेल्ट को एडजस्ट कर कर रही हूँ, क्योंकि बचे हुए कपड़े में हम डिज़ाइन कर सकते हैं, नहीं तो डोरी भी बना सकते हैं। इसके लिए मेन फैब्रिक को हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए। इसके लिए मैं यहाँ पे ही क्रॉस बेल्ट को कट कर रही हूँ। थोड़ा सा हम फ्रंट पार्ट को नीचे की तरफ मूव कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे ही हम क्रॉस बेल्ट को एडजस्ट करेंगे। इस तरह मैंने मेन फैब्रिक के ऊपर फ्रंट पार्ट, बैक पार्ट और क्रॉस बेल्ट को एडजस्ट कर दिया है। और इस क्रॉस बेल्ट को हम फ्रंट पार्ट के नीचे भी इस तरह रख के कट कर सकते हैं। यहाँ कट करने से मेन फैब्रिक वेस्ट हो जाएगी, इसलिए मैंने यहाँ पे क्रॉस बेल्ट को एडजस्ट कर दिया है।
इसके बाद हम दोनों स्लीव्स को यहाँ पे रखेंगे। ये देखिए यहाँ पे दोनों स्लीव्स को रखेंगे। अभी हम इसको कट करेंगे। मैंने सिंपल फोर टक्स ब्लाउज़ के लिए मापी ब्लाउज से कैसे माप लेना है और उस measurement के हिसाब से आप मेन फैब्रिक और लाइनिंग कपड़े के ऊपर कैसे मार्किंग और कटिंग करना है, इसके बाद फ्रंट पार्ट को कैसे स्टिच करना है, क्रॉस बेल्ट को कैसे अटैच करना है, हुक की पट्टी और हाई की पट्टी को कैसे लगाना है, इसके बाद बैक पार्ट और स्लीव्स को कैसे स्टिच करना है और कैसे ब्लाउज़ को फिटिंग करना है। सारे वीडियोस के ऊपर मैंने एक प्लेलिस्ट बना दिया है। प्लेलिस्ट की लिंक मैं लास्ट में दे दूंगी इस वीडियो के एंड में।
प्लेलिस्ट के ऊपर क्लिक कर दीजिए और सारे वीडियोस को स्टेप बाय स्टेप देख लीजिए और लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए।
इस बचे हुए मेन फैब्रिक में हम डोरी बना सकते हैं, नहीं तो डिज़ाइन बना सकते हैं। मेन फैब्रिक के ऊपर ब्लाउज़ की कटिंग अभी पूरा हो चुका है। नेक्स्ट वीडियो में हम फ्रंट पार्ट की स्टिचिंग देख लेंगे। ये है फ्रंट पार्ट। फ्रंट पार्ट में क्रॉस बेल्ट और बैक पार्ट और स्लीव्स। आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
सब्सक्राइब
सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन बेल को क्लिक कर दीजिए। आप ऑल नोटिफिकेशन बेल को क्लिक कर दिया तो मैंने अपलोड किया हुआ सारे वीडियोस की लिंक आपके मोबाइल पर आएगी।
वीडियो।
वीडियो देखने के लिए आपको आसान हो जाएगी। इसके लिए ज़रूर बेल बटन को दबा दीजिए। इस वीडियो से रिलेटेड एनी कमेंट्स है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।